नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI classes में। दोस्तों, uttarakhand GK previous year MCQ series का आज हम यहाँ पे ला रखे हैं बीसवां पार्ट। उन्नीस पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो आप जाके उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इकहत्तर है, गलत युग्म का चयन कीजिए। तो ऑप्शन ए है यहाँ पे डॉक्टर हर्षवंती बिष्ट, इनको पद्म भूषण नहीं बल्कि इनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, यहाँ पे ये गलत युग्म है। सुखदेव पांडे को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। सी है यहाँ पे परिमार्जन नेगी, इनको अर्जुन पुरस्कार से, और दीप जोशी को रमन पुरस्कार मिल चुका है। तो इसलिए पाँच सौ इकहत्तर का राइट आंसर है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ बहत्तर है, सैनिक स्कूल घोड़ाखाल नैनीताल कब स्थापित किया गया था? तो ये स्थापित किया गया था इक्कीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को। तो इसलिए पाँच सौ बहत्तर का सही आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। ये स्थापित किया गया था इक्कीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही युग्म का चयन कीजिए। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं, फाइव सेवेंटी थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन सी। यहाँ पे सही युग्म है, मैती आंदोलन का संबंध किससे है? वृक्षारोपण से। तो ऑप्शन सी है इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव सेवेंटी फोर है, भागीरथी और अलकनंदा नदियों का नाम किस नाम से ये जाने जाते हैं? तो फाइव सेवेंटी फोर का राइट आंसर है ऑप्शन डी, भागीरथी और अलकनंदा जो नदियां हैं ये सास बहू के नाम से जाना जाता है इनको। तो यहाँ पे जो भागीरथी है वो जानी जाती है सास के नाम से, और जो अलकनंदा नदी है वो जानी जाती है बहू के नाम से। और इन दोनों नदियों का संगम होता है देवप्रयाग में, और इसके आगे ये कहलाते हैं गंगा के नाम से। क्वेश्चन नंबर फाइव सेवेंटी फाइव है, उस्ताद साबरी खान एक क्या थे? तो उस्ताद साबरी खान जो है ये एक सारंगी वादक थे। फाइव सेवेंटी फाइव का यहाँ पे राइट आंसर है option B. Question number five seventy six है, दक्ष प्रजापति मंदिर कहाँ स्थित है? तो दक्ष प्रजापति मंदिर जो है वो हरिद्वार में स्थित है। तो फाइव सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर है option C. Question number five seventy seven है, मछली मारने का मौन उत्सव प्रतिवर्ष मसूरी के निकट किस नदी पर खेला जाता है? तो ये जो उत्सव है ये खेला जाता है अगलाड़ नदी पर। फाइव सेवेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option C. Question number five seventy eight है, तिलाड़ी कांड संबंधित है। तो तिलाड़ी कांड संबंधित है वन कानूनों से। फाइव सेवेंटी एट का राइट आंसर है ऑप्शन बी, वन कानूनों से ये संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फाइव सेवेंटी नाइन है, उत्तराखंड के किस जनपद में लंका नामक स्थान है? तो ये उत्तरकाशी जो जिला है वहाँ क्या है, एक लंका नामक वहाँ पे एक स्थान है। तो यहाँ पे फाइव सेवेंटी नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, उत्तरकाशी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के निम्न में से किस क्षेत्र से तांदी नृत्य संबंधित है? तो ऑप्शन ए है रवाई, बी है जोहार, सी है जौरास और डी है यहाँ पे जाखनी। तो 580 का राइट आंसर है ऑप्शन ए रवाई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 581 है, कुमाऊं क्षेत्र में गोलू देवता जाने जाते हैं। तो गोलू देवता जाने जाते हैं यहाँ न्याय के देवता के रूप में। 581 का राइट आंसर है option C. Question number 582 है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक गलत रूप से सुमेलित है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो 582 का करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी, क्योंकि जो ओक ग्रोव जो स्कूल है ये कहाँ स्थित है? रुड़की में नहीं बल्कि ये मसूरी देहरादून में स्थित है। तो यहाँ पे 582 का राइट आंसर हो जाएगा option D. Question number 583 है, उत्तराखंड की किस महिला ने तीर्थ यात्रा मार्गों में धर्मशालाओं का निर्माण करवाया था? तो ये निर्माण करवाया था जसुली सौकियाणी ने। ठीक है, 583 का राइट आंसर है ऑप्शन ए है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 584 है, उत्तराखंड में हिंदुस्तान मशीन टूल्स का उद्योग कहाँ है? तो ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है नैनीताल जिले में। 584 का राइट आंसर है option D. Question number 585 है, उत्तराखंड की प्रथम महिला पुलिस महानिदेशक कौन थी? तो इनका नाम था कंचन चौधरी भट्टाचार्य। 585 का राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे नरेंद्र सिंह नेगी संबंधित है। तो नरेंद्र सिंह नेगी का संबंध है यहाँ पे म्यूजिक से। 586 का राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनेली भाली परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये स्थित है भागीरथी नदी पर। 587 का राइट आंसर है ऑप्शन बी। दोस्तों अगर आपको उत्तराखंड के कोई भी Notes चाहिए तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप JARDHARI CLASSES से उत्तराखंड के किसी भी प्रकार के Notes ले सकते हैं और जरधारी क्लास के आप कोई भी ई बुक वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस जनपद में नानक सागर स्थित है? तो नानक सागर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उधम सिंह नगर में। 588 का राइट आंसर है option D. Question number 589 है, कपकोट किस जनपद में स्थित है? तो जो कपकोट है ये स्थित है आपके बागेश्वर जिले में। 589 का राइट आंसर है option B. Question number 590 है यहाँ पे उत्तराखंड में एम्स कहाँ स्थित है? तो जो एम्स है ये स्थित है ऋषिकेश में। 590 का राइट आंसर है ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर है फाइव नाइन्टी वन, मंदाकिनी और अलकनंदा नदी का संगम किस स्थान पर होता है? तो ये संगम होता है इनका रुद्रप्रयाग में। नाइन फाइव नाइन्टी वन का राइट आंसर है option B. Question number five ninety two है, टिहरी राज्य का भारतीय संघ में विलीनीकरण का वर्ष है। तो ये विलीनीकरण हुआ यहाँ पर जो टिहरी राज्य है ये एक अगस्त उन्नीस सौ forty nine, nineteen forty nine, एक अगस्त नाइनटीन फोर्टी नाइन में टिहरी राज्य का भारतीय संघ में विलीनीकरण हुआ था। तो इसलिए फाइव नाइन्टी टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 593 है, टिहरी हाइड्रो पावर कॉम्प्लेक्स किस राज्य में स्थित है? अपने उत्तराखंड में स्थित है टिहरी हाइड्रो पावर कॉम्प्लेक्स। तो 593 का राइट आंसर है option C. Question number 594 है, जौनपुर शहर किसके द्वारा बसाया गया था? तो जौनपुर शहर बसाया गया था फिरोज तुगलक के द्वारा। 594 का राइट आंसर है option C. Question number 595 है, श्री नागराज देवता मेला कहाँ आयोजित होता है? तो श्री नागराज देवता मेला है ये आयोजित होता है उत्तरकाशी जिले में। तो 595 का राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घटोत्कच मंदिर एवं हिडिंबा मंदिर कहाँ स्थित है? ये दोनों जो मंदिर हैं ये स्थित है चंपावत जिले में। तो 596 का सही आंसर है option B. Question number 597 है, डुंडा और मोरी तहसील किस जनपद की है? तो ये दो दोनों तहसील है, ये है यहाँ पे 597 का right answer option A Uttarkashi जिले की। तो ऑप्शन ए है यहाँ पे correct answer. Question number 598 है, पुष्पावती नदी डॉट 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 में बहती है। तो जो पुष्पावती नदी है वो बहती है फूलों की घाटी में। 598 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान उत्तरकाशी की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी यहाँ पे 14 नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक। और जो नेहरू पर्वतारोहण है ये कहाँ स्थित है? तो ये उत्तरकाशी में स्थित है और इसकी स्थापना हुई थी 14 नवंबर 1965 में। तो यहाँ पे 599 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, इनमें से कोई भी नहीं। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है 600, उत्तराखंड में कौन सा स्थान स्थित नहीं है? तो उत्तराखंड में कौन सा स्थान स्थित नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी है 600 का राइट आंसर, बी और सी दोनों। धारचूला जो है ये उत्तराखंड में स्थित है और ठाकुर हिल और नजीबाबाद जो है ये दोनों जो स्थान है ये उत्तराखंड में स्थित नहीं है। तो इसलिए 600 का राइट आंसर है ऑप्शन डी। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।